हेलो गाइड्स, आज हम लेकर आए हैं आपके सामने एक ऐसा मामला जो सोशल मीडिया में छाया हुआ है और यूट्यूब में भी छाया हुआ है। इसके अलावा कई न्यूज़पेपर में समाचार प्रकाशित हुआ है, न्यूज़ प्रकाशित हुई है और ये मामला right to privacy से जुड़ा हुआ है। इसकी जानकारी हम सब लोगों को होनी चाहिए। जो हमारा संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके अंदर आर्टिकल 21 के अंदर प्रोविज़न दिया गया है right to privacy, उसका उल्लंघन नहीं किया जा सकता है और किसी की भी call recording करना वर्जित है अगर उसने इजाज़त नहीं दी है और बिना इजाज़त के आपने कॉल कर लिया है, रिकॉर्ड कर लिया है, तो ये IT Act 2000 की धारा बहत्तर के का उल्लंघन भी है और हमारी right to privacy का भी उल्लंघन है दोस्तों। तो आज हम इसी टॉपिक पर संक्षिप्त रूप में बात करेंगे। एक ऐसा प्रकरण, एक ऐसा मामला जो अभी हाल में ऑनरेबल High Court छत्तीसगढ़, माननीय उच्च न्यायालय छत्तीसगढ़ ने डिसाइड किया है और ये नज़ीर बन गई है, एक रूलिंग बन गई है सब लोगों के लिए। आप अपने हक के लिए इस रूलिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, मामला छत्तीसगढ़ के महासमुंद जिले का है। एक दंपत्ति में हस्बैंड वाइफ में आपस में विवाद था। पत्नी ने सीआरपीसी की धारा 125 में एक मुकदमा फैमिली कोर्ट में दायर किया हुआ था। होता क्या है, कोर्ट के अंदर उसका हस्बैंड चोरी छिपे चुपचाप बिना बताए बिना अनुमति के उसकी रिकॉर्डिंग कर लेता है, call recording कर लेता है। तो ये मामला जब उठा तो पत्नी के हस्बैंड ने बोला, कोर्ट के अंदर बोला कि मैं एक ऐसी एविडेंस पेश करना चाहता हूं जो रिकॉर्ड रिकॉर्डिंग है, इसकी मुझे अनुमति दी जाए, क्योंकि call recording का एक सर्टिफिकेट भी देना पड़ता है। यहां पर जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, जो फैमिली कोर्ट थी, उन्होंने उसके हस्बैंड को इजाजत दे दी call recording की, की एविडेंस की दाखिल करने की। तो इस पर लड़की ने माननीय उच्च न्यायालय छत्तीसगढ़ के अंदर रिट याचिका योजित की और उस रिट याचिका में ऑनरेबल High Court ने कहा कि ये right to privacy का मामला है और किसी भी व्यक्ति की अनुमति के बिना कॉल रिकॉर्ड करना right to privacy का उल्लंघन है। और अगर कॉल रिकॉर्ड आप करते हैं तो ये बहुत बड़ा मतलब गलत बात है, बहुत बड़ी गलत बात है। और IT Act जो 2000 है हमारा, उसकी Section बहत्तर का भी उल्लंघन है, उसमें जुर्माने का भी प्रोविज़न है और पनिशमेंट का भी प्रोविज़न है। दोस्तों, call recording करना दंडित नहीं किया हुआ है, दंडित नहीं बनाया हुआ कहीं भी, कोई ऐसा नहीं है कि आईपीसी के अंदर कोई इंडियन पेनल कोड में कोई offence बनाया हुआ है, लेकिन आप किसी की कॉल रिकॉर्ड करके उसको यूज़ नहीं कर सकते। अगर आप कॉल रिकॉर्ड करना चाहते हैं, उससे आप अनुमति ले सकते हैं, उसकी अनुमति से आप कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं, अन्यथा आप कॉल रिकॉर्ड नहीं कर सकते। तो ये मामला डिस्ट्रिक्ट फैमिली कोर्ट से लेकर माननीय उच्च न्यायालय तक पहुँच गया था और माननीय उच्च न्यायालय ने कहा कि जो फैमिली कोर्ट का जजमेंट है, जो ऑर्डर है, वो right to privacy के खिलाफ है और इसके अगेंस्ट उनको कोई अधिकार नहीं है। इसलिए जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने ऑर्डर पास किया था, यानी कि फैमिली कोर्ट ने, उसको उन्होंने सेट असाइड कर दिया, ऑनरेबल High Court ने उसको सेट असाइड कर दिया। दोस्तों, अगर आप याद रखें, रखेंगे कि आपको कोई कॉल रिकॉर्ड करने किसी की करनी है तो चोरी छिपे कॉल रिकॉर्ड नहीं करेंगे, ये IT Act Section बहत्तर का उल्लंघन होगा। तो ये मामला आप सुर्खियों में छाया हुआ है, आप अखबारों में भी पढ़ सकते हैं और इस पे बहुत सी वीडियो भी बनी है, आप कहीं भी आप इसको सुन सकते हैं, पढ़ सकते हैं। ये मैंने एक छोटा सा वीडियो आपके नॉलेज के लिए बनाया है कि हमें है ना किसी की भी मतलब right to privacy को का के खिलाफ नहीं जाना है और उसका उल्लंघन नहीं करना है, और अगर हम कॉल रिकॉर्ड करते हैं उसकी अनुमति से करें, अन्यथा ये गलत होगा। दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा? मैं Gopal Sharma dot motivation channel से आपसे इजाज़त लेता हूँ और किसी नए टॉपिक पे मैं आपके साथ आऊँगा नई वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाज़त देंगे। Thank you, नमस्कार।